हेलो साथियों, कैसे आप सभी? आशा करता हूँ सारे भाई बहन अच्छे होंगे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से बैच में, क्रांति बैच में, जो कि आपका डेली चल रहा है यूपी बीएड के एंट्रेंस एग्जाम को लेकर। UP B.Ed entrance exam आपका आज शायद आपके फॉर्म आने की उम्मीद है, दस तारीख है, और अगर आपके फॉर्म आ जाते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आपको दे दिया जाएगा, आपको बता दिया जाएगा, आपको फॉर्म फिल कर लेना। फिर उसके बाद एक बार फिर से मेहनत की तरफ चलेंगे। आप लोगों के लिए क्रांति बैच है, ये आपका बिल्कुल मुफ्त यानी कि फ्री बैच है यूट्यूब पर, परंतु इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं कहाँ पर? pw ऐप पर भी। pw ऐप पर आप बैच ज्वाइन करेंगे तो जहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ प्लस ये क्लास जो वीडियो आपका है ये भी आपको मिल जाएगी। समझ में आ रही है आपको बात? किसी का कोई इशू हो, किसी का कोई सवाल हो, किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। आप सभी के लिए क्लास शानदार और अच्छी होती है, डेली होती है, तो आप जल्दी से जुड़े। जीएस आपका पचास नंबर की आती है, बड़ा महत्वपूर्ण रोल अदा करती है, और खास तौर से वहाँ पे जहाँ पे आर्ट साइड वाले या साइंस साइड वाले बच्चे हों तो उन लोगों के लिए तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण रोल अदा करती है, क्योंकि आपको एक पेपर और जीएस का देना होता है। तो उसी में से कुछ क्वेश्चन साइंस के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स सभी को मिला के मैं आपका कराता हूँ। डेली आपकी क्लास चलती है और शायद आपको जो है फिर मेरे से बाद में हिंदी की क्लास होती है, हिंदी के बाद आपका जो है स्टैटिक gk की क्लास है, तो सारी क्लासेज आपको मिल रही हैं। तो आप लोगों का अब बेहतर एक ऑप्शन है कि आप अपनी तैयारी को बढ़ा दें, क्रांति इस तरह में अपना साथ दें। और ये आप लोगों को पता है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता साथियों, हौसलों से उड़ान होती है। तो हौसले आपके मजबूत है, बुलंद होने चाहिए किसी भी चीज़ की तैयारी के लिए। अब हम लोग चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर वन पर। ये आपका जो है प्रैक्टिस सेट gk gs का है, ये भी आपका नोट कर देते हैं कि भाई साहब ये आप किसका पढ़ रहे हैं, तो gk gs का ये आपका चैप्टर नेम gk gs है, gk gs का आपका प्रैक्टिस सेट है और ये आप इसको कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है भैया। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे प्रैक्टिस सेट किसके लिए है, तो gk gs के लिए है। जीएस आपका पचास मार्क्स की आती है, तो उसी को हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। अब आ जाइए कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। अगला क्वेश्चन देखिए, अब आ जाए आपके उस पर चैप्टर। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या कह रहा, थ्रोम्बिन मानव शरीर की निम्न में से किस शारीरिक प्रक्रिया के लिए महत्वपूर्ण है? कमेंट करके आंसर दीजिएगा आप लोग कि थ्रोम्बिन मानव शरीर की निम्न में से किस शारीरिक प्रक्रिया के लिए महत्वपूर्ण है, कमेंट करके बताइए भैया। थ्रोम्बिन, आप देखिए कौन सी ऐसी क्रिया है, कौन सा ऐसा आपका प्यारे साथियों साइकोलॉजिकल आपका प्रोसेस है जो आपका थ्रोम्बिन में होता है। तो थ्रोम्बिन में आपका खून का जमना प्यारे साथियों आता है। क्या थ्रोम्बिन एक प्रक्रिया खून के जमने में सहायक होती है ब्लड क्लोटिंग के लिए। जब ब्लड क्लोटिंग की बात करते हैं तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और आता होगा कि ब्लड क्लोटिंग में कौन सा विटामिन आपका सहायक होता है। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ब्लड क्लोटिंग के लिए, ब्लड क्लोटिंग के लिए कौन सा विटामिन सहायक होता है? ब्लड क्लोटिंग के लिए कौन सा विटामिन सहायक होता है? कमेंट करके बताइए कौन सा विटामिन सहायक होता है, कमेंट करके आंसर दीजिएगा। तो ब्लड क्लोटिंग के लिए विटामिन सहायक होता है आपका कौन सा भैया? तो ये आपका होता है ब्लड क्लोटिंग के लिए जो विटामिन है वो है आपका विटामिन के, आपको पता होगा है ना। जैसे विटामिन ए रेटिनोल है, विटामिन सी आपका विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? आपका रतौंधी रोग होता है। Vitamin B one thiamine beri beri नामक रोग होता है। विटामिन सी आपका एस्कॉर्बिक एसिड यानी कि आपका जो है स्कर्वी रोग होता है। विटामिन डी आपका कैल्सीफेरोल, उससे आपका जो है कौन सा रिकेटस यानी कि आपका सूखा रोग होता है। इसी तरीके से आपका विटामिन के हमारी सहायता करता है ब्लड क्लोटिंग में, रक्त का थक्का जमाने में। जिस व्यक्ति में ब्लड आपका विटामिन के की कमी होती है तो उसके ब्लड क्लोटिंग नहीं हो पाती, और ब्लड क्लोटिंग नहीं होगी तो क्या होता है कि भाई साहब जैसे अगर किसी व्यक्ति को चोट लग जाए और उसमें विटामिन के की कमी है तो जाहिर सी बात है ब्लड क्लोटिंग नहीं हो रही है। चोट लगने पे ब्लड अगर निकल रहा है तो वो ब्लड निकलता ही रहता, रुकता नहीं है। एक लिमिट तक ब्लड निकलता ही रहेगा जब तक आपका कम ना हो जाए, खत्म ना हो जाए। कारण क्या है आपका भाई साहब कि ब्लड क्लोटिंग जो है होने पे थक्के जमने लगते हैं ब्लड के एकदम से, तो वो आपका धीरे धीरे फिर ब्लड आना बंद हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब ज़्यादा ही गहरी चोट है तो बात अलग है कि निम्नलिखित में से किस स्रोत से मस्तिष्क को ऊर्जा मिलती है, यानी कि आपका कौन सा ऐसा सोर्स है, कौन सा ऐसा रिसोर्स है जिससे माइंड को आपका एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है। कमेंट करके बताइए, from which of the following source does the brain get energy. बताइए प्यारे साथियों, किससे आपका दिमाग को ऊर्जा मिलती है, एनर्जी मिलती है। देखिए मानव शरीर को आपका जो ऊर्जा की अगर बात की जाती है तो मानव शरीर को एनर्जी आपका कहाँ से मिलती है? मानव शरीर को ऊर्जा यानी कि आपका एनर्जी कहाँ से मिलती है, तो ये आपका सवाल है भैया, एनर्जी आपका कहाँ से मिलती है? तो मानव शरीर को ऊर्जा यानी कि एनर्जी जो आपका मिलती है वो कार्बोहाइड्रेट से मिलती है। कार्बोहाइड्रेट को, कार्बोहाइड्रेट आपका एनर्जी देता है। अब कार्बोहाइड्रेट को क्या करता है? ऑक्सीजन ग्लूकोज में तोड़ देती है। ऑक्सीजन इसको क्या करती है? ऑक्सीजन इसको ग्लूकोज में तोड़ देती है, ग्लूकोज में। तो किसी भी चीज के लिए एनर्जी का काम क्या करती है? ग्लूकोज करती है। तो आंसर क्या आ जाएगा? ग्लूकोज इसका सही आंसर है कि आपका जो है, है ना, ध्यान से देखना कि ग्लूकोज दिमाग के लिए भी काम करती है। अब आपका एक क्वेश्चन है कि मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहते हैं? मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहा जाता है? <coughs> मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो माइंड के आपका अध्ययन को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं न्यूरोलॉजी। क्या कहते हैं भैया आपका? न्यूरोलॉजी उसको कहा जाता है। प्लस आप लोगों के सामने एक प्रश्न और आ जाता है, इसको न्यूरोलॉजिस्ट भी बोला जाता है। न्यूरोलॉजिस्ट भी आपका इसको बोला जाता है। इसके डॉक्टर को न्यूरोलॉजिस्ट बोला जाता है, जो इसकी देखभाल के लिए काम करता है। डॉक्टर आपका भी है, बात समझ में आ गई। तो ये आपका क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर है। क्या पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे, कमेंट करके आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे क्या पूछ रहा है, कमेंट करके आंसर दीजिए आप लोग कि मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? बताइए भैया, मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? कमेंट करके आंसर दीजिएगा। तो मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? कमेंट करके आंसर दीजिए आप लोग। अग्नाशयी वाहिनी है, छोटी आंत है, बड़ी आंत है, ग्रासिका है। मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा छोटी आंत है। अब छोटी आंत जो है इसकी लंबाई कितनी होती है, ये भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन वनडे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसकी लंबाई 6.5 मीटर से लेकर, छोटी आंत की लंबाई सेवन सिक्स पॉइंट फाइव मीटर से लेकर 7.5 मीटर तक इसकी लंबाई है भैया। बात समझ में आ गई? तो छोटी आंत इसका आंसर आ जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर है कि चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जो गुर्दों से संबंध रखती है, यानी कि आपका भाई साहब the branch of medical science which deals with the kidneys. अब बताइए, मतलब आपका किडनी जो गुर्दा होता है, किडनी जो है, उनके अध्ययन को आपका, उनके स्टडी को क्या कहा जाता है, या उसकी विज्ञान की कौन सी शाखा होती है? तो नेफ्रोलॉजी होती है। नेफ्रोलॉजी आपका होती है जो चिकित्सा विज्ञान की शाखा है, किडनी है ना, उससे संबंध रखती है। कार्डियोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो आपका हृदय से संबंध रखती है। जैसे उसका डॉक्टर होता है, कार्डियोलॉजिस्ट के पास जा रहे हैं, हार्ट में प्रॉब्लम है, तो ये आपका नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जा रहे हैं, वो आपका किडनी से संबंधित डॉक्टर है, तो वो आपका लॉजी मतलब आपका स्टडी से संबंधित है, अध्ययन से मतलब है। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है बेटा, शानदार सा क्वेश्चन है, कमेंट करिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव कि निम्नलिखित में से कौन सा वह आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं, बताइए।
निम्नलिखित में से कौन सा वह आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं? अब मैं आपको बताऊंगा प्रोटीन संश्लेषण में एक वो होता है आपका क्या भाई साहब, फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया, प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, है ना, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में पेड़ पौधे अपना भोजन ग्रहण करते हैं। भोजन ग्रहण करते हैं आपका कौन ग्रहण करते हैं? पेड़ पौधे। ये सूर्य से आपका जो है पेड़ पौधे अपना भोजन ग्रहण करते हैं फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में पेड़ों का कौन सा भाग, पौधे का, वनस्पति का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करता है? यानी कि फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में पौधे का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में योगदान देता है? तो वो है आपका पत्तियां। जैसे आपसे पूछ ले कि भाई तना, जड़ कौन सा करता है, तो पत्तियों में आपका होता है, पत्तियों में होता है। पत्तियों में, पत्तियों का हरा रंग किस वजह से होता है? तो पत्तियों का हरा रंग इसलिए होता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। इसमें क्या पाया जाता है? क्लोरो, क्लोरोफिल आपका इसी में पाया जाता है। ये तो हो गया फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया जिसमें पेड़ पौधे जो है आपका अवचूषण करते हैं। किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का अवचूषण करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का क्या करते हैं भैया? तो कार्बन डाइऑक्साइड का अवचूषण करते हैं, यानी कि उसको ग्रहण करते हैं। बात समझ में आई? अवचूषण करते हैं, ग्रहण करते हैं, परंतु है ना, कार्बन डाइऑक्साइड अवचूषण करते हैं, परंतु आपका भाई साहब ये आपका क्या है, ऑक्सीजन को आपका छोड़ देते हैं। ऑक्सीजन को आपका क्या करते हैं, छोड़ देते हैं भाई साहब। ये हमारे जैसे गरीबों के लिए ऑक्सीजन छोड़ दी जाती है। अब आपसे क्या पूछ रहा है इस क्वेश्चन का आंसर, आपसे इस क्वेश्चन पे आते हैं कि निम्न में से वह कौन सा आवश्यक तत्व है जिसका प्रयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं? तो नाइट्रोजन का करते हैं भाई साहब। किसका करते हैं बेटा? नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं आपका भैया किसमें? प्रोटीन संश्लेषण में। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या पूछ रहा है, एमिनो अम्ल निर्माण खंड है किसका बेटा? एमिनो अम्ल जो है, एमिनो एसिड जो है वो आपका निर्माण खंड है किसका? कमेंट करके बताइए इस क्वेश्चन का। जी भैया बताइए, एमिनो अम्ल निर्माण खंड है किसका प्यारे साथियों, कमेंट करके बताइए। तो एमिनो अम्ल से प्रोटीनों का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? एमिनो एसिड से किसका? प्रोटीन्स का निर्माण होता है। प्रोटीन जो है आपका किसमें सहायक होते हैं? मानव शरीर के अंगों में। मानव शरीर के मानव शरीर के अंगों के निर्माण में, अंगों के निर्माण में, मानव शरीर के अंगों के निर्माण में सहायक होते हैं। मानव शरीर के अंगों के निर्माण में सहायक होते हैं आपका प्रोटीन। प्यारे साथियों, कार्बोहाइड्रेट क्या करता है? तो कार्बोहाइड्रेट हमें ऊर्जा देते हैं, एनर्जी देते हैं भैया। क्या देते हैं? एनर्जी देते हैं, ऊर्जा देते हैं। खनिजों से क्या होता है? मजबूती मिलती है शरीर को, मजबूती मिलती है भैया। इसके बाद विटामिन्स क्या करते हैं? तो ये रक्षात्मक पदार्थ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? रक्षात्मक पदार्थ। ये रक्षा करते हैं हमारी, आपका जो है बाहर के वायरसों से रक्षा करते हैं हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन आपका क्या कह रहा है कि चक्रवात का केंद्र एक शांत क्षेत्र होता है, इसे तूफान का क्या कहा जाता है? कमेंट करके आंसर दीजिए सर, आपसे पूछ रहा है जी भैया। चक्रवात का केंद्र एक शांत क्षेत्र होता है, इसे तूफान का क्या कहा जाता है? कमेंट करके आंसर बताइए भैया। बहुत शानदार क्वेश्चन है, जबरदस्त। देखिए चक्रवात, भूकंप आता है तो भूकंप का केंद्र बिंदु होता है, जैसे आपका तुर्की में अभी हजारों व्यक्ति मारे गए। तुर्की में क्या हुआ, लगभग 22 से तेईस हजार आदमी मारे गए। बहुत ही दुख की घटना है, ये घटना किसी के साथ ना घटे। तो आपका जो है कि चक्रवात का केंद्र एक शांत क्षेत्र होता है, इसे तूफान का क्या क्या कहते हैं? तो अब बात यह है कि जैसे अगर मैं बात करूं आपका यहां से, ये आपका चक्रवात का केंद्र था, इस तरीके से साइक्लोन आपका चलता है, इस तरीके से आपका साइक्लोन चलता है, तो उसका केंद्र बिंदु, ये जो केंद्र बिंदु है ये क्या कहलाता है, ये पूछ रहा है आपसे। ये जो इसका केंद्र बिंदु है ये इसका क्या कहलाता है? केंद्रक, केंद्र बिंदु क्या कहलाता है इसका, है ना, चक्रवात का, तो इसकी आंख कहलाती है, आंख। बात समझ में? तो आंसर क्या आ गया? आंख आ गया। चक्रवात अलग अलग प्रकार के आपका आते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ आपका ये रहा कि एक टीबी के बराबर कितने जीबी होता है। कंप्यूटर का क्वेश्चन भी gk gs में, जनरली gk gs में आपका डाल दिया जाता है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो वही आपसे पूछ रहा है कि एक टीबी कितने जीबी के बराबर होता है, एक टीबी कितने जीबी के बराबर होता है, कमेंट करके आंसर दीजिए आप। बहुत सही क्वेश्चन है सर आपका।
एक टीबी कितने जीबी के बराबर होता है? तो एक टीबी बराबर एक हजार चौबीस गीगाबाइट। क्या है भैया आपका? गीगाबाइट। बात समझ में आ गई। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के प्रारूप के लिए जिम्मेदार संविधान सभा का हिस्सा नहीं था? मतलब कौन भारतीय संविधान के प्रारूप के लिए, प्रारूप के लिए जिम्मेदार संविधान सभा का हिस्सा नहीं था? भारतीय संविधान सभा तक भारत का अपना संविधान हो, भारत आजाद हो, इस बात में तो उस महापुरुष का बहुत योगदान था, परंतु भारत की संविधान सभा कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी में उसका कोई हाथ नहीं था, तो वो थे महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी संविधान सभा में नहीं थे। बात समझ में आई? कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, संविधान सभा, संविधान सभा की पहली बैठक, संविधान सभा की, संविधान सभा की पहली बैठक, पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। ठीक है भैया। और इसका अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया, अस्थायी अध्यक्ष इसका किसको बनाया गया? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को इसका क्या बनाया गया? अस्थायी अध्यक्ष। फिर 11 दिसंबर 1946 को दूसरे दिन, 11 दिसंबर, 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक हुई और स्थायी अध्यक्ष किसको बनाया गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। स्थायी अध्यक्ष किसको बनाया गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। कोई सवाल, कोई जवाब, कोई बात नहीं है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 आपका कि भारत पाक विभाजन से पहले भारत के पहले वित्तीय मंत्री कौन थे? बताइए। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, भारतीय पाक विभाजन से पहले भारत के पहले वित्तीय मंत्री कौन थे? भारत पाक विभाजन से पहले 2 सितंबर 1946 को संविधान सभा में से, संविधान सभा में से अंतरिम सरकार का गठन किया गया। अंतरिम सरकार का, अंतरिम सरकार का गठन किया गया। समझ में आ गई बात? 2 सितंबर 1946 को संविधान सभा का आपका क्या किया गया? संविधान सभा में अंतरिम सरकार का गठन किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग के 5 सदस्य थे। मुस्लिम लीग के 5 सदस्य थे, जिसमें मुस्लिम लीग के 5 सदस्य थे। बात समझ में? अब उसमें से आपका जो है, है ना, कौन पाक, भारत पाक विभाजन से पहले भारत के पहले वित्तीय मंत्री आपका कौन बने? लियाकत अली खान। कौन बने भैया? लियाकत अली खान बने। बात समझ में? रक्षा मंत्री जैसे आपसे पूछ ले, रक्षा मंत्री आपका कौन थे? तो रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह। बलदेव सिंह, बलदेव सिंह। बात समझ में आई? रक्षा मंत्री बलदेव सिंह। इस तरीके से आपके क्वेश्चन थे। शिक्षा मंत्री सी राजा गोपालचारी। शिक्षा मंत्री आपका कौन थे? तो शिक्षा मंत्री सी राजा गोपालचारी, सी राजा गोपालचारी, गोपालचारी। इस तरीके के आपके क्वेश्चन आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 11 आपसे क्या कह रहा है? भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संसद द्वारा कौन सा प्रस्ताव पारित किया जाता है? भारत के संविधान में राष्ट्रपति को उससे पद से हटाने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? कमेंट करके बताओ भैया। बात समझ में आ गई? देखिए आपका भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए महाभियोग प्रस्ताव यानी कि इंपीचमेंट आर्टिकल 61 के द्वारा, आर्टिकल 61 के द्वारा यदि राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है, यदि राष्ट्रपति संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का उल्लंघन करता है, का उल्लंघन करता है, उल्लंघन करता है तो यदि राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है तो आपका इंपीचमेंट महाभियोग प्रक्रिया चलाई जा सकती है।
यह प्रक्रिया यूएसए के संविधान से भारत के संविधान में ली गई है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, देश का दूसरा सबसे बड़ा वरिष्ठ कार्यालय किसका होता है? देश का दूसरा सबसे बड़ा वरिष्ठ कार्यालय किसका होता है? भारत के राष्ट्रपति का कार्यालय होता है, भारत के प्रधानमंत्री का कार्यालय होता है, भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यकाल हो, कार्यालय होता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश का कार्यालय होता है, किसका होता है? तो देखिए प्रोटोकॉल के हिसाब से, वैसे तो सर्वे सर्वा प्रधानमंत्री हो गए, प्रोटोकॉल के हिसाब से भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कार्यालय दू, दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा होता है, पहले नंबर पे आपका राष्ट्रपति महोदय है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह, सितंबर 2020 की स्थिति के अनुसार राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु कितने वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आयु कितनी होनी चाहिए? ठीक है भैया, तो आपसे क्वेश्चन देखिए यहां पे, राष्ट्रपति बनने के लिए आयु कितनी होनी चाहिए? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा, विधान परिषद, विधान परिषद, विधानसभा, इन सब में आपका कितनी कितनी एज होनी चाहिए मिनिमम? राष्ट्रपति बनने के लिए मिनिमम आयु कितनी चाहिए? तो 35 वर्ष चाहिए। उपराष्ट्रपति बनने के लिए कितनी चाहिए? 35 वर्ष चाहिए। राज्यसभा के लिए कितनी चाहिए? तो आपका 30 वर्ष चाहिए। लोकसभा के लिए कितनी चाहिए? तो 25 वर्ष चाहिए। विधान परिषद के लिए कितनी चाहिए? तो 30 वर्ष चाहिए। विधानसभा के लिए कितनी चाहिए? तो 25 चाहिए। ये आपका क्रम है, है ना, आयु का। तो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? 30। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्यसभा का सदस्य होने के लिए किसी का भी, किसी भी व्यक्ति की उम्र कम से कम कितने वर्ष होनी चाहिए? वही क्वेश्चन घुमा के पूछ लिया, बस लैंग्वेज चेंज कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 कि वर्ष 2020 तक राज्यसभा में असम के लिए आवंटित सीटों की संख्या क्या है? वर्ष 2020 तक राज्यसभा में असम की सीटों के लिए आवंटित राज्यसभा सीट कितनी है? अब मेरी बात सुनिएगा यहां पे आप लोग, राज्यसभा की सीटों का बंटवारा, राज्यसभा की सीटों का बंटवारा, सीटों का बंटवारा जनसंख्या प्रतिनिधित्व के आधार पर, जनसंख्या प्रतिनिधित्व के आधार पर, के आधार पर अनुसूची चार में है, अनुसूची चार में है। सबसे ज्यादा राज्यसभा सीटें, सबसे ज्यादा राज्यसभा सीटें, सबसे ज्यादा राज्यसभा सीटें यूपी के लिए हैं इकतीस। असम के लिए कितनी राज्यसभा सीटें हैं? सात। और लोकसभा की असम में है चौदह, लोकसभा की असम में है चौदह। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, लोकसभा की बहस किस भाषा में मुद्रित होती है? लोकसभा की बहस किस भाषा में मुद्रित होती है? कमेंट करके बताएं। लोकसभा की बहस किस भाषा में मुद्रित होती है? दोनों हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होती है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? कमेंट करके बताइए। संसद में, पार्लियामेंट में देखिए संसद में क्या है भैया आपका, संसद में, पार्लियामेंट में दो प्रकार की समिति होती है, है ना। एक तो आपका होती है, संसद में दो प्रकार की समिति होती है। एक तो आपका होती है स्थायी समिति, स्थायी, और एक होती है अस्थायी, अस्थायी। यानी कि पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में समिति कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, एक आपका स्थायी और एक आपका अस्थाई। दो प्रकार की समिति होती है संसद में। संसद में अब जो स्थायी समिति है उसमें सबसे बड़ी समिति प्राक्कलन समिति है। वैसे प्राक्कलन समिति के जुड़वा बहन लोक लेखा समिति को कहा जाता है, जो आपका CAG controller auditor of general की आपका जो है रिपोर्ट को ऑडिट करती है, सरकारी खातों की जांच करने में सहायक होती है। इसमें 22 सदस्य होते हैं, 22 में से 15 लोकसभा से और आपका 7 राज्यसभा से इसमें आपका सदस्य होते हैं। बात समझ में आ गई। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि भारत में किस संसदीय समिति की सामान्यतः अध्यक्षता विपक्ष के प्रमुख सदस्य द्वारा की जाती है? यानी कि कौन सी ऐसी पार्लियामेंट्री कमेटी है जिसका अध्यक्ष विपक्ष का नेता होता है, तो वो है लोक लेखा समिति प्यारे साहब। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में हाल ही में रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ किसे नियुक्त किया गया? जब ये क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन को आपका पुराने एग्जाम में आया तो विनय कुमार त्रिपाठी थे। वर्तमान में आपका कौन है? अनिल कुमार। वर्तमान में कौन है? अनिल कुमार वर्तमान में अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में महारानी एलिजाबेथ के नाम पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हाल ही में महारानी एलिजाबेथ के नाम पर किस देश ने द्वीपों का नाम बदलने की घोषणा की है? हाल ही में महारानी एलिजाबेथ के नाम पर किस देश ने द्वीपों के नाम बदलने की घोषणा की है? कमेंट करके बताइए। तो महारानी एलिजाबेथ के नाम पर किस देश ने द्वीपों का नाम बदलने की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया ने की है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आपको पता ही है, कैनबरा है। और ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। प्लस ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, प्लस ऑस्ट्रेलिया को, है ना, आपका जो है ऑस्ट्रेलिया को the land of golden fleece भी कहते हैं, the land of golden fleece भी कहते हैं, the land of golden fleece भी कहते हैं। ये भी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में किस दुनिया में दुनिया की सबसे लंबी, हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया गया? कमेंट करके आंसर दें सर आप। हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो रेलवे लाइन का उद्घाटन किया गया? तो चीन में किया गया। चीन की राजधानी संघाई, संघाई। अमेरिका यूएसए की राजधानी आपका वॉशिंगटन।
जापान की राजधानी आपका कौन सी है? टोक्यो। कनाडा की राजधानी आपका ओटावा, ओटावा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तीन ट्रिलियन बाजार तक पहुंचने वाली विश्व की पहली कंपनी कौन सी बन गई है? तीन ट्रिलियन बाजार तक पहुंचने वाली विश्व की पहली कंपनी आपका कौन सी बन गई है? तो वो है आपका एप्पल। कौन सी भैया? एप्पल है। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2022 में 48वें जी सेवन शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की जाएगी? की जा चुकी है जर्मनी के द्वारा प्यारे साथियों, जर्मनी के द्वारा की जा चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, जनवरी 2022 में आपदा प्रबंधन सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? भाई साहब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर कि जनवरी 2022 में आपदा प्रबंधन पर सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो तुर्कमेनिस्तान के साथ किया है। आज समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत में पहला ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? कमेंट करके बताइए। भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? कमेंट करके आंसर बताइए जल्दी से भाई। जी बताइए जल्दी से। अब इसमें देखिएगा रॉक संग्रहालय की बात आई तो आपसे कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे जीएसटी संग्रहालय, प्रधानमंत्री संग्रहालय, समुद्री संग्रहालय, ये सब कहाँ पर बनाए जा रहे हैं पूछे जा सकते हैं। जीएसटी संग्रहालय गोवा में, प्रधानमंत्री संग्रहालय दिल्ली में, समुद्री संग्रहालय आपका भाई साहब लोथल गुजरात में। ऐसे ही रॉक संग्रहालय आपका कहाँ बनाया गया भैया? आपका हैदराबाद। रॉक संग्रहालय आपका कहाँ बनाया गया? हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन।
केंद्रीय मंत्री शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 1 जनवरी 2022 से किस 100 दिवसीय पठन अभियान का शुभारंभ किया? इस क्वेश्चन का आंसर आपको क्लास के बाद में होमवर्क के तौर पर कमेंट करके देना है, बाद में ज़रूर बताना। पीडीएफ आपको pw ऐप पर भी मिल जाएगी और वैसे भी आपको ये कंटेंट आपके पास पहुंच जाएगा। हम्म, क्या है, चलो बता ही देते हैं। पढ़े भारत, ये अभियान आपका चलाया गया, पढ़े भारत। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 27, जनवरी 2022 में किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को वर्ष 2021 की सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के रूप में नामित किया गया? जनवरी 2022 में किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को वर्ष 2021 की सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के रूप में नामित किया गया? कमेंट करके बताइए सर। स्मृति मंधाना को। झूलन गोस्वामी और मिताली राज दोनों ने, दोनों ने, आप यहां लिख सकते हो, झूलन गोस्वामी व मिताली राज दोनों ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से, सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया। ठीक है भैया, तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना ही है। तो ये आपका हो गया। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री द्वारा किस शहर में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई? ये क्वेश्चन आपका क्लास के बाद में आपको होमवर्क के तौर पर कमेंट करके देना है, आपको बताना है अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, है ना, आंसर करके बाद में। अब इस क्लास को यहीं पे ब्रेक देते हैं आज की को, फिर मुलाकात होगी आपसे कल अपने समय पर एक बार फिर से। चलिए साथियों, फिर जय हिंद, जय भारत।